धन्यवाद सभापती जी, सबसे पहले तो अंतराष्ट्य महिला दिवस के इस मौके पर मैं अपनी और से विश्व के इस सभी महिलाओं को हार्दिक बधाई और शुबका मनाये देती हूँ उसके साथ ही मैं इस सदन के सभी लोगों के प्रति आभार विक्ट करती हूँ कि इस विशे पर सदन चल गया और केवल चला नहीं हमारे साथ ही पुरुष सांसदों ने केवल हमारी बात सुनी नहीं बलकि हमारे स्वर में स्वर मिलाकर हमारा साथ लिया और सभापती जी इससे आपका मानसिक तनाव कम हुआ इसलिए आपकी तरफ से भी आपकी तरफ से भी मैं यहां बैठे अपने सभी सांसदों के प्रती आभार प्रकट कर दिया सभापती जी अंतराश्टी महिला दिवस का दिन हमें एक ऐसा मौका देता है जब हमें महिलाओं द्वारा अरजित की गई उपलब्धियों की सराहना करनी चाहिए और जो कमिया हैं उन्हें पूरा करने का संकल्प लेना चाहिए जहां तक महिला आरख्षण बिल का सवाल है मैं शुरू से इस बिल की समर्थक रही हूँ और आज भी पुर्जोर धंग से समर्थक हूँ लेकिन आज मैं यहां खड़े होकर कुछ उन उपलबजियों का भी बखान करना चाहूंगी जो आरख्षण के बिना भी महिलाओं ने प्राप्त की है क्योंकि विदेश मंत्री के नाते मुझे जब दूसरे देशों में जाने का मौका मिलता है तो जंडर इंपावर्मेंट एक आम विशे है जिस पर चर्चा होती ही है उस समय में माथा उचा करके कहती हूँ कि भारत एक ऐसा देश है जहां महिला राष्ट्रपती बनी जहां महिला प्रधान मंत्री बनी जहां दो-दो महिलाएं स्पीकर बनी जहां अनेक प्रधेशों की मुक्षमंत्रे महिलाएं बनी जहां अनेक राष्ट्रिय दलों की अध्धक्षाएं महिला बनी उसे के साथ साथ मुझे वो उपलब्दियां भी याद आती है जहां महिलाओं ने एक आधिकार का खेतर पुरुषों का तोड़ा है एक समय था पुलिस, आमी, एफोस, कमर्शल पालेट जिसकी बात तिर्की कर रहे थे यह सब पुरुषों के एक आधिकार के खेतर थे आज महिलाएं आमी में कॉमबेक ड्यूटी कर रहे हैं एफोस के जहां जुडा रहे हैं अंतरिक्ष में जा रहे हैं क्रित्रम फुट से, आर्टिफिशल पैर से एवरिस्ट को फते कर रही है और अभी अभी इस 26 जनवरी को आपने देखा जो बाइक्स के करतब होते थे वो पुरुषों का एक आधिकार था लेकिन इस्वाग B.S.F. की 161 जाबाज महिलाओने वो करतब भी राजपत्पर दिखा करके वो एक आधिकार भी तोड़ दिया लेकिन मैं ये मानती हूँ कि एक तरफ ये उपलबजियों का अंकड़ा हमारा माथा उंचा करता है वहीं दूसरी और महिलाओं के साथ हो रहा अन्याए और उसमें से उपजी हुई उनकी पीड़ा हमारा माथा शर्म से नीचा भी करती है इसलिए आज का ये दिन संकल्प लेने का दिन है कि इस अन्याए और पीड़ा को हम सहन नहीं करेंगे और जब मैं हम कहती हूँ तो मैं मैं और विमन दोनों की बात करती हूँ जब मैं हम कहती हूँ तो मैं पूरे समाज की बात करती हूँ जब मैं हम कहती हूँ तो मैं केंदर सरकार और राज्य सरकारों की बात करती हूँ तो आज का दिन ये संकल्प लेने का दिन है कि केंदर सरकार, सभी राज्य सरकारें, सभी सांसद, सभी विधायक और समाज का हर वर्ग जिस मानसिक्ता की बात मेरे भाई कर रहे थे उस मानसिक्ता को तोड़ने में लगेंगे और महिलाओं के साथ जिस तरह का अन्याय हो रहा है और जिस तरह की फीडा हो रही है उसको हम कतई सहन नहीं करेंगे ये एक movement बनना चाहिए ये एक आंदोलन बनना चाहिए ये केवल एक सरकारी कारिक्रम बन करके नहीं रह जाना चाहिए और उस जन आंदोलन की यदि भूमी का आज इस सदन से शुरू होती है तो मुझे लगता है कि ये अंतरराश्टी महिला दिवस वास्तों में हम सार्थक र